आज हम सीखेंगे परिमेय संख्याओं का योग और योज्य प्रतिलोम। मान लीजिए हम दाईं दिशा में मापी गई दूरी को धन चिन्ह से और बाईं दिशा में मापी गई दूरी को ऋण चिन्ह से निरूपित करते हैं। अब सोचिए अगर एक गाड़ी नौ बटे चार किलोमीटर की दूरी दाईं दिशा में तय करती है और फिर मुड़कर तीन बटे चार किलोमीटर की दूरी बाईं दिशा में तय करती है तो प्रारंभिक स्थिति से अंतिम स्थिति तक की दूरी कैसे प्राप्त की जा सकती है? सोचिए सोचिए। बिल्कुल सही। यहाँ हमें दोनों स्थितियों में तय की गई दूरियों का योग करना होगा। गणित में इसे हम नौ बटे चार धन ऋण तीन बटे चार से निरूपित करेंगे। यहाँ नौ बटे चार किलोमीटर की दूरी दाईं दिशा में तय की गई है, इसलिए इसे धनात्मक परिमेय संख्या यानी पॉजिटिव रैशनल नंबर से निरूपित किया गया है, जबकि तीन बटे चार किलोमीटर की दूरी बाईं दिशा में तय की गई है, इसलिए इसे ऋणात्मक परिमेय संख्या यानी निगेटिव रैशनल नंबर से निरूपित किया गया है। चलिए इन परिमेय संख्याओं के योग का परिणाम संख्या रेखा पर ज्ञात करें। सबसे पहले हम एक किलोमीटर दूरी को इकाई मानकर एक संख्या रेखा बनाएँगे और इस पर शून्य सहित पूर्णांकों को अंकित करेंगे। अब हम देखते हैं कि दोनों परिमेय संख्याओं का हर यानी डिनोमिनेटर चार है। हर के स्थान पर लिखी संख्या बताती है कि इकाई के कितने बराबर भाग किए गए हैं। जैसे यहाँ हर के स्थान पर लिखी संख्या चार हमें बताती है कि प्रत्येक इकाई दूरी के चार बराबर भाग किए गए हैं। इसलिए हम संख्या रेखा के प्रत्येक इकाई दूरी के चार बराबर भाग बनाएँगे। अब हम शून्य के दाईं ओर एक बटे चार, दो बटे चार, तीन बटे चार इस प्रकार परिमेय संख्याएँ अंकित कर सकते हैं। इसी प्रकार शून्य के बाईं ओर ऋण एक बटे चार, ऋण दो बटे चार, ऋण तीन बटे चार इस प्रकार परिमेय संख्याएँ अंकित कर सकते हैं। अब चलिए दी परिमेय संख्याओं का योग करें। यहाँ पहली संख्या है नौ बटे चार, इसलिए हम नौ बटे चार स्थान ज्ञात करेंगे। नौ बटे चार धनात्मक परिमेय संख्या है, इसलिए इसका स्थान शून्य के दाईं ओर नौ कदमों की दूरी पर है। अब हम दूसरी संख्या को देखते हैं। अगर दूसरी संख्या धनात्मक हो तो हम दाईं ओर चलते हैं, लेकिन अगर यह ऋणात्मक हो तो बाईं ओर चलते हैं। जैसे यहाँ ऋण तीन बटे चार एक ऋणात्मक परिमेय संख्या है। ऋणात्मक होने के कारण अब हम संख्या रेखा पर नौ बटे चार के बाईं ओर तीन कदम चलेंगे। इससे हम पहुंच जाएंगे संख्या छह बटे चार पर। इसलिए नौ बटे चार धन ऋण तीन बटे चार बराबर छह बटे चार है। सोचिए अगर हमें इन परिमेय संख्याओं को संख्या रेखा के बिना जोड़ना होता तो यह हम कैसे करते?
बिल्कुल सही। इनका योग भिन्नों यानी फ्रैक्शंस के योग की तरह ही किया जाता है, लेकिन ऐसा करते समय हमें चिन्हों का ध्यान रखना ज़रूरी है। जैसे यहाँ हम देखते हैं कि दोनों परिमेय संख्याओं का हर समान है, इसलिए हम परिणाम में हर वैसा का वैसा रखेंगे और परिणाम का अंश पता करने के लिए दोनों परिमेय संख्याओं के अंश को जोड़ेंगे। यहाँ नौ धन ऋण तीन बराबर छह, इसलिए हमें परिणाम प्राप्त होगा छह बटे चार। छह बटे चार एक धनात्मक परिमेय संख्या है। इसके उपयोग से हम कह सकते हैं कि गाड़ी अपने प्रारंभिक स्थान से दाईं ओर छह बटे चार किलोमीटर दूर है। अगर गाड़ी नौ बटे चार किलोमीटर की दूरी दाईं दिशा में तय करती है और फिर सात बटे दो किलोमीटर दूरी बाईं दिशा में तय करती है तो प्रारंभिक स्थान से वह कितनी दूर होती? सोचिए सोचिए। यहाँ भी हमें दोनों स्थितियों में दूरी को जोड़ना होगा, जिसे हम नौ बटे चार धन ऋण सात बटे दो इस संक्रिया से व्यक्त करेंगे। अब इन दो परिमेय संख्याओं को हम तभी जोड़ पाएँगे जब इनका हर बराबर होगा। हर बराबर करने के लिए हम दोनों परिमेय संख्याओं के हरों का लस प्राप्त करेंगे। यहाँ हर चार और हर दो का लस है चार। नौ बटे चार का हर पहले से चार है, इसलिए हम इसमें कोई बदलाव नहीं करेंगे। लेकिन ऋण सात बटे दो का हर चार नहीं है। हर चार करने के लिए हम ऋण सात बटे दो के अंश और हर दोनों को दो से गुणा करेंगे। इससे हमें परिमेय संख्या प्राप्त होगी ऋण चौदह बटे चार। यहाँ हमें हर चार प्राप्त हो रहा है। साथ ही साथ ऋण सात बटे दो के अंश और हर दोनों को एक ही संख्या से गुणा किए जाने के कारण परिमेय संख्या के मान में भी बदलाव नहीं आ रहा है। अब हम इन्हें जोड़ सकते हैं। यहाँ हम परिणाम में दोनों का उभयनिष्ठ हर वैसा का वैसा लिखेंगे और अंशों का योग कर परिणाम का अंश नौ धन ऋण चौदह बराबर ऋण पाँच प्राप्त कर लेंगे। इस प्रकार दी संख्याओं के योग का परिणाम है ऋण पाँच बटे चार। जब हम परिमेय संख्याओं के योग की बात करते हैं तो यहाँ एक और महत्वपूर्ण स्थिति निकल कर आती है। यहाँ हमें परिणाम एक ऋणात्मक परिमेय संख्या प्राप्त हुई है। इसका अर्थ यह है कि गाड़ी की अंतिम स्थिति उसके प्रारंभिक स्थान से बाईं ओर पाँच बटे चार किलोमीटर की दूरी पर है। मान लीजिए एक गाड़ी अपने प्रारंभिक स्थान से शुरू होकर नौ बटे चार किलोमीटर दूरी दाईं ओर चलती है और फिर उतनी ही दूरी बाईं ओर चलती है तो वह कौन से स्थान पर पहुंचेगी? सोचिए सोचिए। बिल्कुल सही। गाड़ी फिर से अपने प्रारंभिक स्थान पर ही पहुँच जाएगी, यानी कि नौ बटे चार धन ऋण नौ बटे चार बराबर शून्य है। इस प्रकार अगर किन्हीं दो परिमेय संख्याओं का योग शून्य आता है तो वे एक दूसरे के योज्य प्रतिलोम यानी एडिटिव इनवर्स कहलाती है।
अगर हम देखें तो नौ बटे चार का स्थान और ऋण नौ बटे चार का स्थान शून्य से विपरीत दिशाओं में बराबर दूरी पर है। इसलिए हम यह भी कह सकते हैं कि अगर किन्हीं दो परिमेय संख्याओं का स्थान शून्य से विपरीत दिशाओं में बराबर दूरी पर हो तो वे एक दूसरे की योज्य प्रतिलोम कहलाती है। किसी परिमेय संख्या का योज्य प्रतिलोम उसका चिन्ह बदलकर प्राप्त होता है। तो अब आपको योज्य प्रतिलोम की समझ बन गई होगी। इस प्रकार आज हमने सीखा परिमेय संख्याओं का योग और योज्य प्रतिलोम। अगले वीडियो में कुछ उदाहरणों से इन्हें और अच्छे से जानेंगे।